Hello friends, so welcome to my channel trade with pride. आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट वीक मार्केट कैसा रह सकता है, ठीक है। वीकली एनालिसिस करेंगे, फिर डेली ये सब तो करेंगे ही, और साथ में मेरा मेटल स्टॉक जो लास्ट वीक बताया था कि मेटल्स में क्या होने वाला है, मेटल मैंने बाद में बताऊंगा क्या होने वाला है और कैसा भी है मेटल में, और कुछ मैं सेक्टर्स बताऊंगा, ठीक है, कुछ सेक्टर्स बताऊंगा जिसमें आप अभी थोड़ा सा वो कर सकते हो, लाइक इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, थोड़ा आप उसमें नज़र रख सकते हो, ठीक है। थोड़ा सा मतलब मैं ज़्यादा बता नहीं पाऊँगा, लेकिन फिर भी मैं जितना कोशिश करूँगा, जितना लाइक लिमिट में रहेगा बता सकता हूँ, ठीक है। तो वीडियो पूरा इंटरेस्टिंग होने वाला है, लास्ट तक देखना वीडियो पूरा आपको मिलेगा। और एक मैं चीज़ बताने वाला हूँ आपको अच्छे से, वो चीज़ अगर आपको चाहिए तो मुझे बाद में बताना आप लोग, ठीक है। तो सबसे पहले bank nifty का देख लेते हैं वीकली में, ठीक है। तो वीकली जो लास्ट दो कैंडल बनाए थे ऊपर से रिजेक्शन आया, ठीक है, ऊपर से रिजेक्शन आया, थोड़ा बेरिश तो लग रहा है क्योंकि ऊपर से रिजेक्शन आया, दोनों में ट्राई किया, मार्केट ट्राई किया, फिर रिजेक्शन आया, फिर भी ट्राई किया, फिर रिजेक्शन आया, ठीक है। तो अभी एक चांसेस है, देखो अगर अभी एकदम लाइक ट्रेडिशनल चार्ट पैटर्न के बारे में तो इसके नीचे आपको मतलब बेरिश के लिए सोचना है, लेकिन मैं थोड़ा सा मतलब सोचता हूँ पहले कि हाँ ठीक है, अगर बेरिश होने वाला तो मैं पहले थोड़ा हल्का पोजीशन बना लेता हूँ, अगर बाद में हो गया then मैं नेक्स्ट अगर स्टॉप लॉस हिट हुआ then मेरा थोड़ा क्वांटिटी में स्टॉप लॉस हिट होगा, बाद में अगर ट्रेंड सच में कंटिन्यू किया तो मेरा बड़ा प्रॉफिट हो सकता है, है ना। तो डेली में भी देखते हैं, डेली में भी थोड़ा सा बेरिश लग रहा है, हो सकता है कि लाइक Monday के दिन थोड़ा सा लाइक सेलिंग आके uh, थोड़ा सेलिंग आए Monday के दिन, then थोड़ा सा लाइक फिर से ऊपर जाके कहीं पर इस इस लेवल पे कहीं पर क्लोज करे, ऐसा हो सकता है। या फिर शार्प सेलिंग भी आ सकता है, ऐसा कोई वो नहीं है, क्योंकि ये बड़ा कैंडल है ना, तो बड़ा कैंडल को ब्रेक करने के लिए थोड़ा सा एनर्जी लगाना पड़ेगा, अगर ब्रेक करना ही है एनर्जी थोड़ा सा लगाना पड़ेगा। या फिर ऐसा हो सकता है कि यहाँ पर Monday के दिन थोड़ा सा एक मतलब थोड़ा नीचे आके then halt candle बनाए, then बाद में ये ब्रेक करें ट्यूसडे या फिर थर्सडे वेडनेसडे को ब्रेक करें, ऐसा हो सकता है। डेली कैंडल में भी इतना ज़्यादा बुलिश नहीं है, लेकिन खाली एक प्रॉब्लम है ये वाला कैंडल, ये वाला कैंडल ने प्रॉब्लम क्रिएट किया, क्योंकि इतना बड़ा कैंडल के बाद ना तो इसको ब्रेक करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, तो इसके लिए फोर्स चाहिए, फोर्स से अगर ये तोड़ेगा तब लेकिन और लाइक बायर्स ट्राई नहीं करेंगे, ठीक है। बायर्स बहुत बार ट्राई किया लेकिन उसके बाद और बायर्स ट्राई नहीं करेंगे। थोड़ा सा हम लोग एक बार शॉर्टर टाइम फिर में एक, एक घंटा में देखो, एक घंटा में इंटरेस्टिंग क्या है मैं बताता हूँ। लाइक ये आपको डेली में भी दिखेगा, लेकिन एक घंटा में आप देखोगे तो आपको बहुत सही चीज़ पता चलेगा। देखो मार्केट ने कितना बार लाइक एक लेवल को टेस्ट किया, देखो यहाँ पर टेस्ट किया, ठीक है, इसको यहाँ पर टेस्ट किया, यहाँ पर टेस्ट किया, यहाँ पर पाँच बार हो गया, ठीक है। इसको जब ब्रेक करेगा तो मार्केट ये भागेगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा इस लेवल को मार्केट ने टेस्ट कर चुका ऑलरेडी।
नीचे के लेवल में देखो यहाँ पर टेस्ट किया दो बार तीन बार हुआ, इस पीछे भी देखोगे तो पीछे भी आपको मिलेंगे, ठीक है। तो ये मार्केट ने ये वाला लेवल देखो कितना बार मार्केट ने टेस्ट किया, ठीक है। ये वाला लेवल भी बहुत ज़्यादा वीक बन चुका है। तो अभी क्या होगा, अभी ना ये जब जाएगा ना तो ये रुकने वाला नहीं है, ये फ्लो में जाएगा, ऊपर भी जाएगा ना तो रुकने वाला नहीं, फ्लो में जाएगा। तो अच्छा खासा एटलीस्ट डेढ़ दो हज़ार पॉइंट का एक मूव एकदम फ्लो में मिलेगा, लाइक एकदम स्मूथ होगा। ऐसा भी हो सकता है कि एक झटका दे के, लाइक नीचे एक झटका दे के, लाइक लोगों को फंसा के बेरिश बना के फिर भागे, ये सेम ऊपर और एक झटका दे के फिर आए, ऐसा हो सकता है। क्योंकि बैंक निफ्टी में आमतौर पे देखा गया कभी कभी झटका दे के जाता है वो, ठीक है। तो हम लोग को पता चल गया कि अभी क्या है। तो अभी हम लोग को अगर देखो आपको, आपको अगर लाइक उसमें करना है, एक जोन में फंसा हुआ, जोन में फंसा होने के बाद तो आपको इसको क्या करना है कि जोन का तोड़ने का वेट करना है। अगर कोई ट्रेडिशनल वे पे करता है, मैं थोड़ा सा अलग करता हूँ, मैं बताऊँगा उसको आपको कैसे करना है, उसको मैं कैसे करूँगा वो बताऊँगा आपको, क्या करना है वो आपको आप देखोगे। और इसमें भी सिंपल है, इंट्राडे में सिंपल है, देखिए 500 और 800 का जो जोन है, ये वाला 800 और ये 500 का, ये वाला जोन जहाँ भी तोड़ेगा ना एक हल्का सा मूव तो देगा, लाइक ऊपर की साइड में 200 पॉइंट पकड़ लो, नीचे के साइड में 300 पॉइंट पकड़ लो। और आप, आप इसको 800 और 500 इसको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की तरह भी ट्रीट कर सकते हो। मान लो गैप अप हो गया थोड़ा सा, देन ये यहाँ पर सपोर्ट लेके जा सकता है। गैप अप हो गया तो ये रेजिस्टेंस की तरफ लाइक फिर भी रेजिस्टेंस की तरह भी काम कर सकता है। मान लो फ्लैट ओपन हुआ देन 800 तक जाके देन ये रेजिस्टेंस फेस करके फिर आ सकता है। तो आप इसको as a gap like support and resistance की तरह भी आप इसको ट्रीट कर सकते हो। तो इंटरडे में क्या करना है, 500-800 का लेवल मार्क करके रखना है, जहाँ भी ब्रेक करेगा या इसको सपोर्ट रेजिस्टेंस आपको देख के ट्रेड करना है। एकदम लाइक ज़्यादा वो नहीं रखना है कि हाँ ज़्यादा क्रिटिकल नहीं करना है, सिंपल रखो, जहाँ ब्रेक करेगा उस साइड ट्रेड ले लो, ठीक है। तो वैसे आपको सिंपल रखना है, ऊपर के साइड में 200 250 पॉइंट मैक्सिमम, नीचे के साइड थोड़ा ज़्यादा तीन सौ साढ़े तीन सौ पॉइंट का आप रख सकते हो, 500 को ब्रेक करे तो, ठीक है। तो ये आपका रखना है। गैप अप गैप डाउन में आपको बोला कि कैसे आपको उस लेवल को इम्पोर्टेंस देना है, तो वही आपको याद रखना है। अभी मेरा क्या मतलब वो है कि मैं क्या करूँगा, पोजिशनल बेसिस पे बात कर रहा हूँ, ठीक है। मैं पोजिशनल में बात कर रहा हूँ, मैं बेरिश हूँ, मैं बेरिश हूँ अनटिल एंड अनलेस 51,900, मतलब ये वाला जोन थोड़ा इसका, हाँ इसको पकड़ लो थोड़ा, ये वाला जोन प्रॉपर तरीके से ना तोड़ो, प्रॉपर तरीके इन द सेंस कि मान लो कि इसको तोड़ा, तोड़ के थोड़ा गया, ठीक है, अच्छा खासा गया, तोड़ के fifty one, fifty two thousand one hundred, two hundred गया, देन थोड़ा रिटेस्ट करते हुए अगर यहाँ पर कुछ मुझे प्राइस एक्शन मिला देन यहाँ पर मैं लॉन्ग करूँगा, तभी मैं लॉन्ग होऊंगा, ठीक है, तभी मैं लॉन्ग होऊंगा। वो रेंज तो बहुत ऊपर है, वो फाइव हंड्रेड सिक्स हंड्रेड में पहले ही लॉन्ग हो जाऊँगा। और सेम थिंग 500 नीचे ब्रेक करता है, मैं तुरंत शॉर्ट हो जाऊँगा। और अगर मुझे 900 के आसपास, इस लेवल के आसपास 800 900 कहीं पर भी बेरिश सिग्नल मिला तो मैं शॉर्ट के लिए देखूंगा। और पोजिशनल बेसिस पे बात कर रहा हूँ मैं इसको, ठीक है।
मैं इसको इंटरडे के बेसिस पे बात नहीं कर रहा हूँ, पोजीशनल बेसिस पे बात कर रहा हूँ, और मेरा टारगेट बहुत बड़ा हो जाएगा, ठीक है। ऑलरेडी टारगेट लाइक हम लोग का स्टॉप लॉस हिट हुआ है, क्योंकि मार्केट ने पहले तोड़ा, नीचे की तरफ तोड़ा, ठीक है, फिर ऊपर की तरफ तोड़ा, और दोनों में स्टॉप लॉस खाया। मतलब नीचे जब तोड़ा था तो हम लोग का स्टॉप लॉस खा के फिर हिट हो गया, फिर ऊपर भी तोड़ा, फिर भी हम लोग का स्टॉप लॉस फिर से और एक बार हिट हो गया। इट्स ओके, हम लोग का risk reward ratio one is to ten fifteen है ना, तो फिर हम लोग इसमें फिफ्टीन टाइम्स है हम लोग रिस्क रिवार्ड, तो हम लोग इसमें दो स्टॉप लॉस देंगे तो कुछ इशू नहीं है। तो ये मेरा पर्सनल स्टैंड है, मैं बेयरिश हूँ अनटिल अनलेस मैंने बोला कि 51,900 ऊपर की तरफ लाइक डिसाइसिवली ना तोड़े, तब तक मैं बेयरिश हूँ। और नीचे अभी तो यहाँ पर भी कहीं पर भी मुझे बेयरिश मिले, ऊपर भी, भी इसको ब्रेक करे तो बेयरिश है ही हूँ ही मैं। तो मेरा टारगेट बहुत लंबा है, बहुत लंबा, लाइक एटलीस्ट मेरा टारगेट लाइक 50,400 तो कटना ही है। मेरा टारगेट है forty nine thousand eight hundred seven hundred तक का टारगेट है, मतलब सोलह सत्रह सौ पॉइंट का टारगेट है मेरा, और ये पोजिशनल बेसिस पे होगा, ठीक है। तो ये हम लोग ने bank nifty देख लिया, अभी हम लोग थोड़ा सा nifty देखते हैं, nifty थोड़ा देखते हैं। nifty में पहले वीकली देख लेते हैं एक बार क्या चल रहा है वीकली में। <clears throat> nifty में वीकली देखो तो बेरिश तो दिख रहा है, ठीक है, बेरिश दिख रहा है। क्यों बेरिश दिख रहा है बोल रहा हूँ, देखो इतना सेलिंग के बाद यहाँ पर कोई पुल बैक नहीं है, तो मतलब एक ग्रीन बनाया देन ये सेलिंग के लिए आया, लेकिन ठीक है चलो इलेक्शन के यूएस इलेक्शन के चक्कर में थोड़ा सा ऊपर गया था, लेकिन फिर से ये रेड में क्लोज किया, तो थोड़ा सा बेरिश तो दिख रहा है, क्योंकि यूएस इलेक्शन में यूएस तो भाग गया, लेकिन हम लोग का मार्केट में कुछ इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा, मतलब इंटरनली कुछ तो वीक है, तो इसलिए मुझे थोड़ा सा वीक ही दिख रहा है वीकली में। डेली में भी वीक दिख रहा है, डेली में वीक दिख रहा है, मतलब थोड़ा सा ज़्यादा ही अच्छा वीक दिख रहा है, क्योंकि nifty ज़्यादा अच्छा वीक दिख रहा है। क्यों बोल रहा हूँ, ये देखो यहाँ पर आके ये ना ये नीचे के लेवल पे कंफर्टेबली रह रहा है, मतलब इसको ऊपर जाने की इतना जल्दी ही नहीं, ऊपर जा ही नहीं पा रहा है। यूएस इलेक्शन इतना अच्छा वो था, लाइक फिर भी ये ऊपर नहीं जा पाया, फिर भी नीचे आ रहा है, तो इसमें थोड़ा सा वीक है। देखो अभी एक चीज़ आपको वीकली में दिखा देता हूँ, ठीक है। ये जो जोन है ना, आ, ये वाला जोन जो होता है, ये सब जोन, एक बात याद रखना, जो जैसे जब भी ऐसा बनाता है ना मार्केट में, ऐसा वाला कैंडल, इसको जब रिटेस्ट करने आता है ना, कभी कभी क्या होता है, रिटेस्ट तो कर चुका ऑलरेडी, कभी कभी क्या होता है ना, एकदम शार्प एक मूव आता है, अप मूव, शार्प रिवर्सल आता है। तो ये भी ध्यान रखना, शार्प रिवर्सल भी आ सकता है, क्योंकि ये सब जोन से बहुत टाइम देखा गया शार्प रिवर्सल आता है, मतलब बहुत ही अच्छा एक रिवर्सल देखने को मिलता है इन सब जोन से। तो अभी क्या होगा, तो यहाँ से एक शार्प रिवर्सल आ सकता है, ठीक है, फिर आके फिर और एक बार ट्रैप करके फिर हो सकता है नीचे आए। तो शार्प रिवर्सल का भी आप लोग देख सकते हो, हो सकता है शार्प रिवर्सल भी आ जाए। डेली हम लोग देख लिए, वन आवर में थोड़ा सा हम लोग देखते हैं, एक इंटरेस्टिंग चीज़ है वन आवर में, तो आपको ये ध्यान में रखना है। लाइक मैं क्या चाहता हूँ बाद में मेरा वाला बोलूँगा मैं। देखो वन आवर में आपको एक ना चैनल दिखेगा, अच्छा खासा एक चैनल है, एकदम परफेक्ट परफेक्ट चैनल है, एकदम परफेक्ट चैनल है। तो ये चैनल आपको देखने को मिल रहा है, लाइक वन आवर चार्ट में। तो ये चैनल भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि देखो चैनल का मुझे और एक बार इस चैनल का लाइक लोअर एंड, अ, टेस्ट करें ना, मेरे लिए बहुत अच्छा है। क्यों मैं बोल रहा हूँ, इसमें बहुत और थोड़ा सा और अगर कट जाए तब तो और अच्छा है, बहुत लोग यहाँ पर ट्रैप होंगे, देन ये फिर से ये रिज्यूम कर सकता है अपना, लाइक, अ, रिज्यूम नहीं मतलब अपना, अ, अप ट्रेंड में जा सकता है, या फिर थोड़ा सा एटलीस्ट बाउंस आएगा, अच्छा खासा बाउंस आ सकता है। तो लाइक I want कि ये थोड़ा सा एक बार के लिए ब्रेक करे, नीचे के आके ब्रेक करे, लोगों को फंसाए, देन ऊपर जाए। जब फंस के ऊपर जाएगा ना तब मज़ा आएगा। ये वाला चैनल आपको बहुत अच्छे से दिख रहा है, देखो मतलब परफेक्ट चैनल है। तो परफेक्ट चैनल में ना लाइक आमतौर पे ऐसा नहीं होता है कि लाइक इसको ना ऐसा ब्रेक करेगा देन लाइक ब्रेक करके जाएगा, ऐसा नॉर्मली नहीं होता है। लाइक जब परफेक्ट चैनल होता है ना तो परफेक्ट चैनल कुछ इस तरह से होता है। मैंने आमतौर पे जो देखा, मेरा ये नोटिस है, इस तरह से कुछ होता है। हाँ, तो इस तरह से जाएगा, देन यहाँ पर ये डायरेक्टली ब्रेक करेगा, एकदम फटाफट ब्रेक करेगा, आपको तो वक्त ही नहीं देगा सोचने के लिए। तो ऐसा नॉर्मली इस तरह के चैनल में जो परफेक्ट चैनल होता है इस तरह का काम होता है चैनल में, ठीक है। तो आपको ये ध्यान में रखना, ये वाला चैनल इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये वाला चैनल ध्यान में रखना। तो पोजिशनल में क्या करना है, मैं क्या करूँगा वो बताऊँगा। अभी अभी हम लोग एक बार इंट्राडे देख लेते हैं। इंट्राडे में देखो, इंट्राडे में ज़्यादा कुछ नहीं है। ट्वेंटी फोर थाउजेंड फिफ्टी जो लेवल है ना, मतलब ये वाला जो लो था, मतलब कल का लो, वो देखना है आपको, उसको ब्रेक करेगा तो आप इसको मतलब कर सकते हो नीचे के लेवल में, इसको ब्रेक करेगा लाइक फिफ्टी, थोड़ा और नीचे फिफ्टी का लेवल अगर ब्रेक करेगा तो आप उसको ट्रेड कर सकते हो। आपका टारगेट हो जाएगा लाइक आपका डेढ़ सौ पॉइंट जैसे नीचे हो जाएगा, नाइन हंड्रेड तक का टारगेट हो जाएगा, ठीक है। ये वाला जोन के आसपास तक का टारगेट हो जाएगा। ऊपर की तरफ अगर आपको वन एट्टी ब्रेक करने को मिल दिखता है, वन एट्टी ये वाला जोन जब ब्रेक करेगा तब आपको ऊपर की तरफ भी टारगेट आपका लाइक सौ पॉइंट्स के आसपास टू एट्टी तक का टारगेट, ये वाला जोन जो, जो मतलब वीक छोड़ के आया तो ये यहाँ तक का पहला टारगेट रहेगा मेरा, ठीक है। मैं तब तक मैं मतलब यही सब टारगेट रहेगा। और मैं बेयरिश हूँ निफ्टी में भी, बुलिश तभी होऊंगा जब ये ट्वेंटी फोर थाउजेंड फोर हंड्रेड के ऊपर डिसाइसिवली जो लेवल मैंने बैंक निफ्टी में बात किया था, लाइक थोड़ा ऊपर ही है, ज़्यादा दूर नहीं है बैंक निफ्टी, तो फिफ्टी वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड के ऊपर जो बोला था, इसमें मैं ट्वेंटी फोर थाउजेंड फोर हंड्रेड के ऊपर ही मैं डिसाइसिवली ब्रेक करके वहाँ पर कंफर्टेबल होगा तभी मैं बुलिश होऊंगा, इसके पहले मैं बुलिश नहीं होऊंगा, ठीक है। और मतलब और उसको आप ट्वेंटी फोर थाउजेंड फोर हंड्रेड इस लेवल का आप एज ए रेजिस्टेंस की तरह भी ट्रीट कर सकते हो, आपका मर्जी है, ठीक है। और क्या है, मैं क्या चाहता हूँ, मतलब मेरा मतलब मेरा जो पर्सनल चीज़ है ना, मैं चाहता हूँ ना मार्केट थोड़ा सा और डीप आए, ठीक है। मैं जैसे कहा था लास्ट वीडियो में, इसको ब्रेक करे, इस लेवल को, इस लेवल को ऑलमोस्ट ब्रेक ही किया था, लेकिन और थोड़ा डीप 500, 600 लाइक यू नो इस लेवल के आसपास आए।
तो क्या होगा ना, यहाँ पर जितने लोग फंसे हुए हैं ना, ये लोग जो फंसे हुए हैं सब निकलेंगे। तो सोचो आप मतलब कहाँ से अगस्त महीना से अभी तक नवंबर तक, मतलब जितना भी तीन चार महीनों में लोग जो लोग फंसे हैं, लाइक यहाँ से बाई किया, तो वो लोग का ना मतलब आपका मतलब बहुत ही हालत ख़राब हो जाएगा। तो वो लोग भागना शुरू, वो लोग तो वेट कर रहा है ये ब्रेक ना हो, ब्रेक ना हो, ब्रेक ना हो। इसको अभी ब्रेक करना चाहिए, ब्रेक करके थोड़ा डीप आ जाना चाहिए, पाँच सौ, तीन सौ, चार सौ यहाँ पर आना चाहिए, तब जो मज़ा आएगा ना, तब जो बाइंग आएगा वो अच्छा होगा। शायद लाइक लोग भी वेट कर रहे हैं बहुत लोग, इसको ब्रेक करके यहाँ पर अगर कुछ बुलिश मिलेगा ना, वो वाला बहुत सही होगा, मतलब बहुत अच्छा खासा एक आपका ट्रेंड मिलेगा अपसाइड में, एटलीस्ट लाइक मतलब कम से कम तो आपको सात आठ परसेंट का तो निफ्टी में एक ट्रेंड मिलेगा, बहुत लंबा चौड़ा एक ट्रेंड मिलेगा। तो वो ट्रेंड के लिए मैं वेट कर रहा हूँ कि ये कब आएगा, ठीक है, ये कब आने वाला है। लाइक जब नीचे जाके तो तब आपको स्विंग ट्रेडिंग का बहुत सही से अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगे, जहाँ पर आपका एक एक स्टॉक्स थर्टी फोर्टी परसेंट भी जाएगा, मतलब थर्टी फोर्टी परसेंट भी जाएगा, ऐसा मतलब होगा, क्योंकि मार्केट सडनली चेंज होगा तो बहुत लाइक वो क्या बोलते हैं, वायलेंट मूव देगा ऊपर की तरफ, ऐसा हो सकता है। तो मेरा यही अभी स्टैंड है कि जब तक मतलब इसको ब्रेक ना करके आया ना, मुझे इतना मज़ा नहीं आएगा, तब मतलब तब क्या होगा, ऊपर की तरफ एक चांसेस है। मेटल देख लेते हैं अभी थोड़ा सा, metal stocks हम लोग देख लेते हैं। तो मेटल में मेरा स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ। लास्ट टाइम हम लोग कहा था ऐसे जस्ट क्योंकि लोगों को पसंद है नेगेटिविटी, तो मैंने कहा था कि मेरे स्टॉप लॉस हिट में बहुत कुछ लग गए होंगे, तो इसलिए मैंने कहा था, ठीक है। ये वाला तो सही है, मेटल अभी स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ और आई होप हिट भी ना हो, ठीक है। इसको ना मैं थोड़ा सा ऊपर कर दूंगा, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा मतलब ये सब काट देता हूँ, इसको काट के मैं थोड़ा सा इसको ऊपर कर दूंगा, इस लेवल को ही थोड़ा सा ऊपर कर दूंगा, इस लेवल को थोड़ा सा ऊपर यहाँ तक कर दूंगा, ठीक है। थोड़ा सा ऊपर कर दिया। क्यों मैंने क्या, क्योंकि देखिए ये लेवल हो सकता है ब्रेक करके ना एक बार फंसा के जाए मार्केट, तो इस, इसके लिए मैं ये लेवल दे दिया ताकि थोड़ा सा ये ब्रेक करे तो ठीक है, दिक्कत नहीं है, मतलब यही ब्रेक करेगा तो मेरा इसमें अच्छा खासा हो भी रहा है, जो भी है। और मैं इसे पूरा प्रोसेस क्यों नहीं बता पा रहा, पता है कुछ कुछ कंप्लायंसेस है जो मुझे पता नहीं क्या होने वाला है, इसलिए मैं पूरा बता नहीं बता पा रहा हूँ कि कहाँ मैं बाय करता हूँ एग्जैक्टली, मैं कैसे बाय करता हूँ। तो वैसा सीन मैं बता दूंगा कि भाई दूसरा एक सिस्टम करके इसको मैं रहने देता हूँ अभी, क्योंकि देखो मार्केट लाइक पूरा गिरा है ना, मार्केट गिरा है, मतलब मेटल्स गिरा है, लेकिन फिर भी ये गिरा है, लेकिन फिर भी मेरा तो ये सपोर्ट ये तो थोड़ा सा मैं ऊपर कर दिया था ना, तो इसको मैं एक बार क्या रखूँगा, क्योंकि मैं देखना चाहता हूँ कि अगर मेटल में हिट हो रहा है और ये भी ब्रेक कर रहा है, देन मैं भाग जाऊँगा तुरंत एकदम। और नेक्स्ट टाइम अगर ये वन फिफ्टी टच किया देन मैं एकदम पतली गली से भागूंगा, ठीक है। आ, ये वाला भी रखूँगा मैं अभी इतना, क्योंकि अभी मेटल में भी मेरा स्टॉप लॉस हिट गिरा है, लेकिन ये इतना गिरा नहीं है, ठीक है, इसलिए मैं इसको रखूँगा, ठीक है। ये वाला देखो मेरा अभी तक नहीं हुआ हिट, ये तो बहुत अच्छा गया था लेकिन अभी तक हिट नहीं हुआ है। आ, और एक एक कैंडल बहुत ही गंदा बनाया है, लेकिन ठीक है देखते हैं। इसका भी ना मैं थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ, इसको थोड़ा सा इसको काट देता हूँ, इसको काट करके इसको थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ, इस लेवल तक लेके आता हूँ, हाँ ठीक है, इस लेवल तक लेके आता हूँ, ताकि मतलब अभी इसमें मेरा खाली यही बचा है, यहाँ तक आएगा तो मैं निकल जाऊँगा, ठीक है। इसको रखते हैं।
ये भी रखूँगा मैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। कैंडल्स थोड़ा सा गंदा बना है लेकिन फिर भी ठीक है, देखते हैं, क्योंकि अभी थोड़ा रिवाइवल आ सकता है। इसको मैं भी रखूँगा, इसको मैं कुछ ज़्यादा वो नहीं करूँगा, इसको निकाल सकता था लेकिन मैं निकालूंगा नहीं इसको अभी, मैं थोड़ा वेट करना पसंद करूँगा अभी इस लेवल पे। तो इसमें भी मैं इसको काट, इसको उठा ही देता हूँ, सपोर्ट टू को उठा ही देता हूँ, इसको रखता हूँ, इसको ब्रेक करेगा तो हो गया, बहुत ऊपर चला गया ऑलरेडी। तो इसको इतना रख के बाद एक्चुअली मैं थोड़ा और डीप कर सकता हूँ, और थोड़ा डीप कर देता हूँ कि इसको मैं और थोड़ा सा डीप कर सकता हूँ, इसको और थोड़ा डीप कर देता हूँ, इसको थोड़ा सा और ऊपर लेके जाके यहाँ कर देता हूँ। हाँ, तो मैं इसको थोड़ा डीप कर दिया। अभी अगर जाता है तो जाएगा, तो अभी इसमें ऑलरेडी प्रॉफिट चल भी रहा है, इसको रहने देता हूँ अभी के लिए, ठीक है। इसको भी रहने दूंगा इसको, क्योंकि मेटल्स का थोड़ा सा चल रहा है, ठीक है, जो अच्छा जो चल रहा है उसको अच्छा चलने देता हूँ, इसको बाद में देखूंगा, इसमें थोड़ा सा मैं हूँ अभी भी, ये भी रहेगा, ये भी तो है, ये तो रहेगा ही ऑब्वियसली। ये वाला भी मैं एक्चुअली इसको निकाल देता हूँ क्योंकि ये ना रॉन्ग व्यू भी टच कर चुका है मेरा, तो इसको मैं निकाल दूंगा, ठीक है। तो पहले इसको मैं ड्राइंग्स को रिमूव कर लेता हूँ, इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ, इसको मैं निकाल दूंगा, ठीक है, इसको हटा दिया, ठीक है। तो अभी अभी तो ज़्यादा स्टॉक्स भी नहीं बचा, अभी शायद दस बारह स्टॉक्स ही है, धीरे धीरे और भी कट होंगे जब भी होगा तो आपको वो कट मतलब वो मिल जाएगा, मतलब जब भी कट होगा मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। अभी मैं कुछ बत, मतलब सेक्टर्स के बारे में बताता हूँ, ठीक है। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो रहा है I know, but आप लोग सुन लो। कुछ सेक्टर्स हैं जिसमें अपना अभी etf, मैं तो मैं etf करता हूँ, मैं स्टॉक इन्वेस्टमेंट में जैसे आपको मेटल बताया था मैं ऐसा ही करता हूँ, वो इन्वेस्टमेंट नहीं होता, वो पोजिशनल ट्रेड होता है, एक व्यू व्यू वाला ट्रेड होता है, ठीक है। मैं नॉर्मली स्टॉक में मैं इन्वेस्ट करता ही नहीं, जैसे वो पाँच साल दस साल के लिए मैं कभी इन्वेस्ट नहीं करता। और मेरा इन्वेस्टमेंट जो होता है लाइक एक कोर इन्वेस्टमेंट होता है जहाँ पर मुझे एक रिटर्न चाहिए, ईयरली रिटर्न चाहिए या फिर जो भी है लाइक एक कंपाउंडिंग वाला चाहिए, वो मैं etf में करता हूँ। और अगर मेरा etf में कैसे करता हूँ वो जानना है तब आपको मुझे बता बता देना, मैं बताऊंगा। मैं nifty etf में मैं ईयरली ट्वेंटी फाइव परसेंट से ऊपर मेरा होता है, हाँ राइट, ट्वेंटी फाइव परसेंट ज़्यादा होता है, मैं फिर भी मैं ट्वेंटी फाइव बता रहा हूँ, ट्वेंटी फाइव परसेंट मेरा होता है, ठीक है। मेरा मतलब जो मैं कैपिटल में वहाँ यूज़ करना चाहता हूँ उस कैपिटल में मैं ट्वेंटी फाइव परसेंट से ज़्यादा मैं कंपाउंडिंग कर रहा हूँ etf करके निफ्टी का, ठीक है। मेरा क्या सोचना है इन्वेस्टमेंट में ना, आप खुद को जितना फूल समझोगे, जितना सोचोगे मैं इंटेलिजेंट नहीं हूँ, मैं फूल हूँ, मैं गधा हूँ, उतना ज़्यादा आप वो करोगे। जब आप जब आप खुद को इंटेलिजेंट समझने लगते हो ना, तभी इन्वेस्टमेंट में पंगा होता है। मैंने ये चीज़ देखा है। चीज़ों को सिंपल रखना चाहिए और एकदम बेवकूफ़ी तरह काम करना चाहिए कि मुझे कुछ आता ही नहीं। अगर मुझे आपका मेरा बेवकूफ़ वाला सीन जानना है तो मुझे आप लोग बताना, मैं बताऊंगा आपको कैसे उसको मैं etfs में मैं इतना रिटर्न कैसे बनाता हूँ। मैं आपको सिंपल एक लॉजिक बताऊंगा, सिंपल चीज़ें कुछ रखूँगा आपके सामने, आप उसको देख के आप हैरान हो जाओगे कि इतना सिंपल ऐसा थोड़ी होता है, इससे कर लोगे आप लोग। 25% से ऊपर मैं कंपाउंडिंग कर रहा हूँ, ठीक है। और मतलब अगर मार्केट अच्छा होगा तो बहुत ज़्यादा कर सकते हो आप लोग, और बहुत चीज़ है, अगर आपने थोड़ा कर लिया तो और ज़्यादा 30% तक हो जाएगा कंपाउंडिंग में। हाँ, कंपाउंडिंग में 30% तक हो जाएगा। तो आपको अगर जानना है तो मुझे बताना, मैं बता दूंगा आपको, और आपको मैं पूरा प्रूफ करके दिखाऊंगा उसको, ठीक है, मैं प्रूफ करके दिखा दूंगा उसको, ठीक है। अभी हम लोग देखते हैं लाइक जो अभी क्या है आपका जो कुछ सेक्टर है, जैसे अभी अभी अगर आप etfs में करना चाहते हो थोड़ा सा nifty में ट्राई कर सकते हो। मतलब मैं एक, एक सिंपल कुछ बताता हूँ, जो अभी सबसे अट्रैक्टिव जोन पे जो है, अट्रैक्टिव जोन पे प्राइवेट बैंक्स है। हाँ, आप लोग बोलोगे आपने तो कुछ एक दो वीडियो पहले ही या लास्ट वीडियो में बोला था प्राइवेट बैंक्स इतना अच्छा नहीं है, मतलब बैंक्स इतना अच्छा नहीं है। नहीं है, मैं अभी भी बोल रहा हूँ बैंक्स उतना अच्छा नहीं है, लेकिन आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, आप etfs खरीद रहे हो, है ना। आप 10% का झटका आप सहने के लिए तैयार। अभी nifty bank forty, fifty one thousand के आसपास से आप 10% 46,000 या 45,000 तक आप उसको झेलोगे, है ना। तो फिर इतना तक तो आपको गिरने का आपको कोई दिक्कत नहीं है ना। तो आप उसको, या आप इसका etfs के लिए आप तो अट्रैक्टिव है अभी, जो मतलब अट्रैक्टिव बोल रहा हूँ, जो अच्छा करेगा फ्यूचर में, और जो भागने का चांस है, अगर आप 1.5 साल 2 साल 1 साल का व्यू रखते हो तो 12 महीना, मतलब 12 महीने का व्यू रखते हो तो आपका बैंक और स्पेशली प्राइवेट बैंक्स, ठीक है, private banks is in attractive zone, ठीक है, अट्रैक्टिव जोन में है ऑलरेडी प्राइवेट बैंक्स, ठीक है। और जो अट्रैक्टिव जोन्स के तरफ आ रहे हैं, इसके तरफ जो आ रहे हैं, इसके तरफ जो मतलब अंदर घुस रहे हैं, घुसने वाले हैं, उसमें है nifty. nifty अभी आ रहे हैं धीरे धीरे, जो मैं बोला ना थोड़ा सा अभी आने वाला है, आ रहा है nifty. हेल्थ केयर फार्मा, मतलब पूरा हेल्थ केयर सिस्टम ही, हेल्थ केयर फार्मा दोनों ही। पीएसयू बैंक, पीएसयू बैंक भी आ रहा है। ऑटो, एफएमसीजी, क्या क्या है, nifty है, हेल्थ केयर है, फार्मा है, पीएसयू बैंक है, ऑटो है, एफएमसीजी है, ठीक है। ये कुछ सेक्टर है जो इस तरफ आ रहा है और ऑलरेडी है प्राइवेट बैंक्स। आप इसकी etfs करना आप कर सकते हो। इसलिए आपको अगर etfs में वीडियो चाहिए मैं कैसे etfs करता हूँ तो मुझे बताना, मैं बना दूंगा एकदम मस्त। आप देख के मतलब उसमें मैं पूरा बता सकता हूँ कि etfs में इतना कुछ कंप्लाइंसेस नहीं होता है, तो उसमें मैं बता सकता हूँ मैं कैसे करता हूँ, मेरा सीन क्या होता है और मैं इसमें कैसे, मैं जो बोल रहा हूँ आपको, मैं थर्टी परसेंट से थर्टी परसेंट तक बना सकते हो आप आराम से। मार्केट इतना मूव नहीं करने से भी, मार्केट 10-12% देने से भी आप 30% बना सकते हो।
वो मुझे आप बताना अगर आपको जानना है तो, ठीक है। तो आप ये इन कुछ सेक्टर में आप etf करने से कर सकते हो, धीरे धीरे थोड़ा सा पैसा डाल सकते हो, और उसको भी कैसे डालना है वो भी मैं बता दूंगा। तो अगर आपको अभी शुरू करना है, आपके पास पैसा है शुरू करने के लिए, तो यहाँ से शुरू कर सकते हो etf में थोड़ा बहुत करके। तो I hope आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो थोड़ा लंबा हो गया बट ठीक है। और तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, दोस्तों के साथ भी शेयर कर दो, सब्सक्राइब करके जाओ, और मुझे बताओ अगर कमेंट में कुछ भी प्रॉब्लम है तो बताओ, मैं आंसर करूँगा। और मेरे ट्विटर में भी फॉलो कर लेना, वहाँ पर मैं अपडेट देते रहता हूँ। तो चलो ठीक है, बाय, और अपना ख्याल रखना।